हलो मैं लवली हनीबनीज, मैं लवली चिल्डरन, हाव रियू आल, फाइन, हैपी, हल्दी, येस, आपी टू, चलो आज क्या करेंगे, आज मैं आपको नेम आफ डेस, डेस के नेम कैसे लिखते हो सिखाऊंगी, ठीक है, आपको बोलना तो आता होगा, संडे, मंडे, टूस्ड आज हम उसको लिखना सिखेंगे, ओके, चलो शुरू करते हैं, हाँ, सी, सबसे पहले क्या आएगा, संडे, संडे का S कैपिटल, स, यू, एन, डी, ए, वाई, संडे, स, यू, एन, सं, डी, ए, वाई, डे, संडे, से विट मी, स, यू, एन, सं, स, अ, न, सं, ड, ए, य, ड, ए, य, एसे बोलना पड़ेगा, हाँ, डे, यह फोनिक्स से नहीं होगा, स, यू, एन, ड, ए, वाई, संडे, संडे, संडे का मतलब क्या होता है, हैं गुजराति में क्या बोलते हैं संडे को, र, वी, वा, र, संडे, हिंदी में बोलते हैं इत वार, या फिर क्या बोलते हैं, र, वी, वार भी बोलते हैं, संडे, र, वी, वार, ओके, चलो भी नेक्स्ट, संडे के बाद क्याएगा, मंडे, तो मंडे कैसे लिखेंगे, M-O-N-D-A-Y, M-O-N मन-D-A-Y डे मंडे, बोलो मेरी साथ, M-O-N-D-A-Y मंडे, मंडे यानी सोमवार, क्या बोलेंगे इसको, सोमवार, मंडे, मंडे यानी सोमवार, M-O-N-D-A-Y, मंडे, ओके, चलो, संडे मंडे, अब क्या आएगा, अब आएगा, त्यूस्डे, T-U-E-S-D-A-Y, त्यूस्डे, डे का स्पलेंग तो सब के बीछे लगेगा, है ना, संडे, S-U-N-D-A-Y, मंडे, M-O-N-D-A-Y, T-U-E-S-D-A-Y, त्यूस्डे, तो Tuesday को क्या बोलेंगे गुजराती में, मंगडवार, है ना, हम गुजराती में मंगडवार बोलते हैं न, उसको इंगलिश में क्या बोलते है, Tuesday, say with me, Tuesday, Tuesday, T-U-E-S-D-A-Y, Tuesday, Tuesday, ओके, चलो, what comes after Tuesday, Tuesday के बाद क्या आएगा, Wednesday, और उसका स्पलिंग क्या होगा, W-E-D-N-E-S-D-A-Y, देखो जैसे है ना, बहुत लंबा स्पलिंग होता है ना, तो हम क्या करेंगे, इसको ब्रेक कर लेंगे, है ना, डिवाइट कर लेंगे, W-E-D-N-E-S-D-A-Y, इसमें जो D है ना, वो सालेंट लेटर है, तो कैसे बोलेंगे, Wednesday, क्या बोलेंगे, Wednesday नहीं बोलेंगे, बूदवार, गुजराते में क्या बोलते है, Wednesday को, बूदवार, है ना, चलो, Wednesday, W-E-D-N-E-S-D-A-Y, Wednesday, say with me, W-E-D-N-E-S-D-A-Y, Wednesday, Wednesday यानी बूदवार, चलो, अभी, next, what comes after, Wednesday, Wednesday के बाद क्या आएगा, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, क्या आएगा, Thursday, T-H-U-R-S-D-A-Y, Thursday, बोलो मेरे साथ, T-H-U-R-S-D-A-Y, Thursday, Thursday यानी गुरूवार, बोलो मेरे साथ, गुरूवार, Thursday यानी गुरूवार, T-H-U-R-S-D-A-Y, Thursday, Thursday यानी गुरूवार, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday Thursday के बाद क्या आएगा? Thursday के बाद आएगा Friday F-R-I-D-A-Y Friday बोलो F-R-I-F-R-I-D-A-Y-D Friday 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 यानि शुक्रवार शुक्रवार F-R-I-D-A-Y Friday यानि शुक्रवार Friday बराबर चलो अभी Friday के बाद आएगा Saturday S-A-T-U-R D-A-Y S-A-T-U-R Saturday Say with me S-A-T-U-R Say का क्यों होगा? S-A-S-A T-U-R-T-U-R Saturday यानि शुनिवार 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 को क्या बोलेंगे? Saturday देखो कुछ बच्चों को कैसा होता है जैसे कि Thursday बोल दिया पर Thursday को हम गुजराती में क्या बोलते है? वो नहीं पता होता है भूल जाते है वे हो है ना? तो आपको English में और गुजराती में दोनों में याद रखना है कोई पूचे कि Saturday मतलब गुजराती में क्या बोलेंगे? तो आपको पता होना चाहिए कि शनिवार हिंदी में क्या बोलेंगे? शनिवार है ना? चलो Saturday यानि शनिवार Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday तो हमने हमारे जो 7 days है वीके उनके name सीख लिए उसको spelling सिखे उसको गुजराती में क्या बोलते है वो भी बता दिया मैंने आपको तो अभी आपको क्या करना है? आपको Sunday से लेके Saturday तक की जो नमबर नेम है सौरी नेम ओफ डेज है नेम ओफ डेज ओके? वो आपको अपनी नोट्बुक में 10 टाइम लिखना है कितनी बार? 10 टाइम ओके? और लॉन भी कर देने है ये नेम ओफ डेज ओके? तो आप लॉन कर दो और फिर मैं आपके लिए एक और न्यू वीडियो बनाऊंगी ठीक है ना? अच्छे से रील करना और लिखना है ना? बोल के Speak and Write कैसे लिखोगे? देखो S-U-N-D-A-Y M-O-N-D-A-Y T-U-E-S-D-A-Y Tuesday Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday W-E-D-N-E-S-D-A-Y Wednesday फिर क्याएगा? T-H-U-R-S-D-A-Y Thursday इसके बाद क्याएगा? F-R-I-D-A-Y Friday इसके बाद क्याएगा? S-A-T-U-R D-A-Y Saturday ठीक है ना? Sunday से लेके Saturday तक के Name of Days आपको लिखने है 10 टाइम एक स्पैलिंग लिखो के ना? Sunday का स्पैलिंग, फिर Monday का स्पैलिंग, Tuesday का, Wednesday का तो आपको अच्छे से आ जाएगा ठीक है ना? तो यह 7 स्पैलिंग्स आपको लर्न करने है ठीक है? चलो तो आप अपना वर्क करो मैं आपके लिख न्यू वीडियो बनाती हूँ Till then, bye bye, take care